ये देखिए यहाँ पर मैंने चौदह फंदे लिए हैं, बारह फंदे इसके छः के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार छः छः फंदे लिए हैं तो बारह फंदे प्लस दो फंदे stich के लिए तो चौदह फंदे। नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप छः छः के मल्टीपल से फंदे लेंगे प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। पहली रो सीधी साइड, सारे फंदे सीधे सीधे बुनेंगे, stich स्लिप करेंगे और बाकी के सारे फंदे सीधे सीधे बुनेंगे। stich भी सीधा ही बुनेंगे। पहली रो कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। हर बार इसकी रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ ही बुनेंगे। तीसरी रो है सीधी साइड है, stich स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। तो पहले जाई डालेंगे, अब चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे। तो देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने जाई डाली, चार फंदे सीधे बुने, दो फंदों का एक फंदा बुना। ये हमारा छह फंदों का pattern है, दो चार छः। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए फिर से पहले जाई डालेंगे, चार फंदे, फिर सीधे, एक दो तीन चार, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में stich सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड, फिर से सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। पांचवी रो है सीधी साइड है, stich स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, फिर जाई डालेंगे। अब दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बुना, जाई डाली, दो फंदे सीधे, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली। फिर से इस pattern को रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए फिर से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, लास्ट में stich सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड, फिर से सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। सातवीं रो सीधी साइड, stich स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर दो बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, जाई डालेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, वन, दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, टू, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, दो बार दो फंदों का एक फंदा जाई डाली, एक दो, एक फंदा सीधा। फिर से इस pattern को बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, दो बार दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, वन, दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, टू, एक फंदा सीधा, stich सीधा बुन लेंगे। तो देखिए सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। नौवीं रो है और सीधी साइड है, stich स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, फिर दो फंदों का एक फंदा बुना, जाई डाली, दो फंदे सीधे बुने। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, लास्ट में stich सीधा बुनेंगे। तो देखिए नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो रॉन्ग साइड, फिर से सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे।
तो देखिए दसवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा pattern भी कंप्लीट हो गया है। तो फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे, यानी कि सारे फंदे सीधे सीधे बुनेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one to ten row repeat करते जाएंगे और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में, shawl में, स्टॉल में अप्लाई कर सकते हैं। तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगे तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए pattern के साथ। Till then bye bye friend.